Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे dream11 super smash T twenty की, जो कि मैच होगा यहाँ पर Auckland Aces versus Otago Volts के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन सा प्लेयर हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए हमारे लिए सबसे बेहतर चॉइस कौन सी होने वाली है, प्लस Pitch Report के बारे में एक बार देख लेते हैं। और कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि कल की इस मैच नहीं खेलने वाले हो और उनका जो सिलेक्शन है वो पब्लिक भर भर के उनको लेके जा रही है, तो उनके बारे में भी हम आपको बता देंगे वीडियो में। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो ये मैच सुबह में सात बजे शुरू होगा ईडन पार्क ऑकलैंड में। तो आप अपना अलार्म सबसे पहले लगा दीजिएगा, क्योंकि आज सुबह में जब मैच शुरू हो तब आप अपनी जो मैच है, अपनी जो टीम है वो एडिट कर सको। तो सबसे पहले आप अपना अलार्म रख दीजिएगा, अगर जल्दी उठते हैं तो कोई बात नहीं। बाकी Pitch Report की बात करें तो यहाँ पर बैलेंस पिच रहने वाली, अच्छा खासा फिर भी आपको स्कोर करता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पर एक सौ साठ के प्लस आसपास स्कोर बनता हुआ दिखाई देगा आपको, क्योंकि लास्ट पिछली बाईस मैच की बात करो तो एवरेज स्कोर एक सौ साठ के आसपास रहा है। बाकी बॉलर्स और बैट्समैन दोनों ही अच्छा खासा कुछ करते हुए यहाँ पर नजर आएंगे आपको। टीम ऑकलैंड एसेस की बात करें तो अभी तक छः मैच के लिए, जहां पर तीन मैच वो जीत के आई है और तीन मैच में उसको हार का सामना करना पड़ा है। पॉइंट टेबल की बात करें तो पाँचवें नंबर पर है जॉर्ज वॉकर, आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, जिन्होंने पिछले कुछ मैचेस के परफॉर्मेंस की बात करें तो छत्तीस रन किए थे पहले मैच में, इसके बाद पाँच रन का स्कोर किया, इसके बाद तेईस रन का स्कोर किया, इसके बाद एक रन का स्कोर किया, इसके बाद तिरेपन किया और इसके बाद छब्बीस रन का स्कोर किया था। यहाँ पर बात करें ग्लेन फिलिप्स की, तो पिछले दो मैचेस से वो टीम के साथ जुड़े हो और उसके साथ ही टीम की सिचुएशन भी कुछ अच्छी हो गई। यहाँ पर पिछले दोनों मैच वो जीत के आ रही है। यहाँ पर पहली मैच में बात करें तो चौदह रन का स्कोर किया था, दूसरी मैच की बात करें तो तिरेपन रन का स्कोर किया था, साथ में तीन ओवर्स की गेंदबाजी भी करवा ली थी, जहाँ पर एक विकेट भी उनको मिला था। तो इनका कैसा है ना, कभी कभी विकेट कीपिंग करवा लेते और कभी कभी बॉलिंग भी करवा लेते। तो आप अगर विकेट कीपिंग वो करवाते हैं तो बॉलिंग नहीं करवाएंगे। इनकेस अगर फील्ड में रहे तो वो आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे, प्लस आपको एक आधी विकेट भी लेते हुए नजर आ सकते हैं। मार्क चैपमैन की बात करें तो बाईस रन किए थे पहली मैच में, जहां पर एक विकेट भी मिला था, दो पॉइंट पाँच ओवर की गेंदबाजी की थी। दूसरी मैच की बात करें तो आठ रन का, आठ रन का स्कोर किया, ओवर्स नहीं की। तीसरी मैच की बात करो तो पचपन रन किए, दो ओवर्स की गेंदबाजी की जहां पर विकेट नहीं मिला, इसके बाद चौदह रन किए, विकेट नहीं मिला। इसके बाद लास्ट मैच की बात करो तो एक बार फिर से पचपन रन का स्कोर किया था, एक ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी लेकिन विकेट उनको नहीं मिला था। तो आप बॉलिंग से उनके ऊपर कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते ज़्यादा, लेकिन बैटिंग से आपको एक अच्छा खासा स्कोर करते हुए देंगे। आपको वन डाउन आ रहे हैं, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा रहे हैं तो अच्छा खासा कुछ करके देंगे आपको। इवन आप अगर उनको कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप भी देना चाहो तो एक अच्छी चॉइस आपके लिए हो सकती है। ग्राहम बिगिन की बात करें तो एक मैच खेलने का मौका मिला है अभी तक, लास्ट मैच खेले थे जहां पर तेईस रन का स्कोर किया है। तो ये भी आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे और पहली मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया हुआ है, तो इनको भी हम लेके जाना चाहे तो इनको भी लेके जा सकते हैं। लेकिन ये सारी बातें हम लोग लास्ट में टीम के बारे में बात करेंगे। बाकी उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है और टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाते हैं तो एक अच्छी चॉइस हमारे लिए हो सकती है। बात करें पर रॉबर्ट और डोनेल की, तो कैप्टनशिप करवा लेते हैं। पहले मैच में बाईस रन का स्कोर किया था, दूसरे मैच में सात रन का स्कोर किया, इसके बाद रन नहीं बना पाया, इसके बाद चौंतीस रन किया, इसके बाद बाईस रन का स्कोर किया था। तो इनके ऊपर भी एक ज़िम्मेदारी और ज़िम्मेदारी भरा बैट्समैन बैटिंग करेंगे तो एक अच्छा स्कोर करने की इसके ऊपर एक होप रख सकते हैं। बाकी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा अभी तक। सिन सेलिया की बात करूँ तो पहली मैच में एक रन किया था बैटिंग करते हुए, साथ में एक ओवर की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट नहीं मिला। दूसरी मैच में पाँच रन की बैटिंग करते हुए साथ में तीन ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर दो विकेट लेके आ गए थे। इसके बाद उन्नीस रन का स्कोर किया, दो ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर विकेट नहीं मिला। इसके बाद तीन ओवर्स की गेंदबाजी की, विकेट नहीं मिला। इसके बाद तीन ओवर की गेंदबाजी की जहाँ पर एक विकेट मिला। और इसके बाद लास्ट मैच की भी बात करूँ तो बैटिंग से कोई भी रन नहीं किया, लेकिन दो ओवर्स की गेंदबाजी की वहाँ पर भी कोई रन वहाँ पर भी कोई विकेट नहीं मिला उनको। तो ये भी उनको भी नोटिस करने जैसा है कि अभी तक कोई भी मैच में इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया है। इवन बैटिंग और बॉलिंग दोनों करवाते हैं, लेकिन फिर भी कोई परफॉर्मेंस उनका रहता नहीं है। बाकी एक मैच में उन्होंने दो दो विकेट लेके आ गए थे, तो आप एक, इनके ऊपर एक एक्सेप्टेशन रख सकते हो और इनको आप ग्रैंड लीग में लेना चाहो तो ले सकते हो। मैं स्मॉल लीग में इनको प्रीफर नहीं करूँगा। यहाँ पर बेन हॉर्न की बात करूँ तो आपको विकेट कीपिंग करवाते हुए नजर आएंगे। पहली मैच में चार रन किए, इसके बाद आठ रन किए। इसके बाद तीसरी मैच की बात करूँ तो दस रन का स्कोर किया था। चौथी मैच में सत्ताईस रन का स्कोर किया, लास्ट मैच में अठारह रन का स्कोर किया था। बहुत नीचे बैटिंग करने आते हैं तो बैटिंग से कोई इतनी ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। इवन आपको कैप्टन कैचिंग और स्टंपिंग से अच्छे खासे पॉइंट जनरेट करके दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे आपको लॉकी फर्ग्यूसन, तो इसके लिए बेन हॉर्न आपको अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। तो लॉकी फर्ग्यूसन पहली मैच में दो विकेट लेके आ गए थे, तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी, सात रन का स्कोर किया था। और दूसरे मैच की बात करूँ तो 26 रन का स्कोर किया था बैटिंग करते हुए, तो एक, एक अच्छा स्कोर किया था और अपनी टीम को जीत, जीत दिलाने में उनकी हेल्प की थी, अपनी टीम को जीत दिलाई थी। ये उनका स्कोर था। या तीन ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला था। इसके बाद चार ओवर्स की गेंदबाजी की, विकेट नहीं मिला। इसके बाद चार ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर दो विकेट लेकर आ गए। इसके बाद चार ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर चार विकेट मिले थे और लास्ट मैच में भी तीन पॉइंट पाँच ओवर की गेंदबाजी की थी जहाँ पर दो विकेट वो लेके आ गए थे। तो ये भी एक अच्छी चॉइस हो सकती है हमारे लिए। इवन टीम में तो उन, हम उनको लेके ही जाएंगे, स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग, हम उनको अवॉइड करके नहीं जा सकते। प्लस कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस होने वाली है, तो हम उनको लेके जा सकते हैं। वहाँ पर विलियम समरवेल की बात करें तो वो भी पिछली दो मैच से खेल रहे हैं, जहाँ पर पहली मैच में चार ओवर्स की गेंदबाजी की एक विकेट मिला। इसके बाद तीन ओवर की गेंदबाजी की जहाँ पर एक विकेट मिला, प्लस बैटिंग करवाते हुए बारह रन का स्कोर भी किया था। यहाँ पर आदित्य अशोक की बात करूँ तो आपको हर एक मैच में ओवर्स पूरी करवाते हुए नजर आएंगे। पहली मैच में चार ओवर्स की थी, विकेट नहीं मिला था। दूसरी मैच में एक विकेट मिला। इसके बाद तीन विकेट मिले थे, चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी। इसके बाद फिर दोनों ही मैचों में लगातार चार चार ओवर्स की गेंदबाजी की, एक एक विकेट मिला। लेकिन पिछली लास्ट मैच की बात करूँ तो तीन ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर विकेट नहीं मिला और बैटिंग करवाते हुए चार रन का स्कोर किया था। यहाँ पर बेन लिस्टर की बात करूँ तो आपको हर एक मैच में ओवर करवाता हुआ नजर आएगा, प्लस आपको विकेट लेता हुआ भी नजर आएगा। पहले मैच में एक विकेट मिला, दूसरे मैच में विकेट नहीं मिला, लेकिन बैटिंग करवाते हुए सत्रह रन का स्कोर किया। इसके बाद चार ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर तीन विकेट मिले, इसके बाद विकेट नहीं मिला। और पिछले दोनों ही मैचों में सेकंड लास्ट मैच में चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट लेके आ गए थे और लास्ट मैच में तीन ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट मिला था उनको। यहाँ पर बात करूँ रोस्टेड ब्राक की तो पहली बार खेलेंगे कल। ओवरऑल दस मैचेस खेले हुए जहाँ पर टी ट्वेंटी में उनके तेरह विकेट्स हैं, तो कल अच्छा खासा कुछ कर सकते हैं, अगर चांस मिला तो आपको ओवर्स करते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर डेथ ओवर की बात करूँ तो लॉकी फर्ग्यूसन और बेन लिस्टर आपको डेथ, डेथ ओवर्स में बॉलिंग करवाते हुए नजर आएंगे, तो इनको दोनों को नोटिस करके चलना है और दोनों ही अच्छी खासी गेंदबाजी भी कर लेते हैं, तो ये दोनों को हम लोग अपनी टीम में लेके जा सकते हैं। यहाँ पर मार्टिन गुप्टिल, लुइस डेलपोर्ट और कॉल ब्रिग्स कल की मैच में खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। तो ये कुछ बात थी कि मैंने पहले आपको बताया कि उनका सिलेक्शन ज़्यादा है और कल की मैच वो नहीं खेलने वाला है। तो लुइस डेलपोर्ट का सिलेक्शन आप देख सकते हो और मार्टिन गुप्टिल का भी सिलेक्शन देख सकते हो। तो कल की मैच वो नहीं खेलने वाले हैं, तो इनके बारे में ज़्यादा कुछ बात नहीं करेंगे। तो चलिए अभी टीम ओटागो वोल्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो यार telegram channel ज्वाइन करना बनता है। और telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच किया और प्लस आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दे दूंगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो सीधे जाइए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो आपको सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि आपको स्मॉल लीग की टीम आपको वहीं पर मिलेगी, प्लस फैंटेसी से जुड़ी हर खबर आपको वहीं पर मिलती रहेगी। तो ओटागो वोल्ट्स ने आठ मैच खेले, जहां पर सिर्फ एक ही मैच में जीती है वो, छः मैच वो हार के आ रही है, साथ में एक मैच उनका अबांडेड हुआ था, बारिश के कारण वो मैच रद्द हो गया था। पॉइंट टेबल की बात करो तो छठे पोजीशन पर है। यहाँ पर हामिश रुसर पर आपको कैप्टनशिप करते हुए नजर आएंगे, प्लस ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे और कभी कभी दो तीन ओवर्स करते हुए भी नजर आएंगे। पहली मैच की बात करो तो सात रन किए थे बैटिंग करते हुए, साथ में एक ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट एक लेके आ गए थे। दूसरी मैच की बात करो तो ओवर्स तो नहीं करवाए थे, लेकिन बैटिंग करते हुए सिक्सटी टू रन किए थे। तीसरी मैच में बारह रन किए बैटिंग करवाते हुए, साथ में तीन ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर एक विकेट मिला। इसके बाद ग्यारह रन का स्कोर किया, तीन ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला। इसके बाद सिक्सटी टू रन का स्कोर किया एक बार फिर से और ओवर्स नहीं की। इसके बाद बारह रन का स्कोर किया, एक विकेट मिला। इसके बाद पिछले दोनों ही मैच में ग्यारह और सोलह रन किया है और विकेट उनको नहीं मिला है। तो ओपनिंग करवाते हैं प्लस आपको ओवर्स करते हुए भी नजर आएंगे, तो इनको हम लेके तो जाएंगे। इवन कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप भी आप इनको देना चाहो तो दे सकते हो। यहाँ से नील ब्रूम शायद आपको कल ओपनिंग करते हुए नजर आए। अभी तक एक भी मैच में इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा, सात दो छः जीरो दो सिक्स और जीरो, यानी कि पिछली आ, सात आठ मैचों की बात करें तो सिर्फ एक ही बार वो डबल फिगर में गए थे, पच्चीस रन किए थे। इससे पहले किसी भी मैच में अच्छा कोई स्कोर नहीं किया हुआ है। वैसे वो वन डाउन खेलते हैं, लेकिन कल की मैच में शायद वो ओपनिंग कर सकते हैं। यहाँ पर निक केली की बात करूँ तो पहले मैच में चार रन किया, इसके बाद बाईस रन का स्कोर किया, इसके बाद आठ किया, इसके बाद फिफ्टी एट, इसके बाद ट्वेंटी टू, आठ, अट्ठावन और पैंतीस। तो एक अच्छा खासा स्कोर करके दे रहे हैं, तो इनको तो हम टीम में लेके जाएंगे यार। अच्छा खासा परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, हर एक मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया है। वन दो तीन मैच को छोड़ दे तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है हर एक मैच में, तो हम उनको लेके जाएंगे। यहाँ पर ल्यूट जॉनसन की बात करूँ तो वो भी पहली मैच में अच्छा स्कोर किया था थर्टी एट रन का। इसके बाद हर एक मैच में फेल रहे बंदा, चार जीरो तीन चार जीरो तीन आठ ऐसा स्कोर किया हुआ, तो अभी तक डबल फिगर में भी नहीं गया। पिछली सात आठ मैचों की बात करूँ तो वो डबल फिगर में भी नहीं गया है, तो इनको आप अवॉइड करना चाहे तो कर सकते हो। इवन स्मॉल लीग में आप अवॉइड करके ही चलिए, ग्रैंड लीग में अगर आप उनको मौका देना चाहो तो दे सकते हो। यहाँ पर बात करूँ अनारो खिचन की तो एक वेरी इंपॉर्टेंट पिक हमारे लिए हो सकती है, कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस हो सकती है। यहाँ पर बात करूँ पहली मैच की तो बारह रन का स्कोर किया था, चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर एक विकेट मिला था। दूसरी मैच में एक विकेट मिला, इसके बाद फिफ्टी फोर रन का स्कोर किया, साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी की एक विकेट मिला, तो एक दमदार परफॉर्मेंस दिया था। वहाँ पर आपको थोड़ा टॉप ऑर्डर में यानी कि चौथे और पांचवें नंबर पर बैटिंग करते हुए नजर आएंगे आपको। इसके बाद सोलह रन का स्कोर किया, विकेट नहीं मिला। इसके बाद दो रन का स्कोर किया, विकेट नहीं मिले, लेकिन इसके बाद एक बार फिर से फिफ्टी फोर रन का स्कोर किया, साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर एक, एक विकेट मिला इसको।
इसके बाद सोलह रन का स्कोर किया, चार ओवर्स की गेंदबाजी की, विकेट नहीं मिला और लास्ट मैच में एक बार फिर से बैटिंग करवाते हुए बीस रन का स्कोर किया था, प्लस दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर एक विकेट भी उनको मिला था। तो एक अच्छी चॉइस हो सकती है हमारे लिए। जैसे मैंने पहले ही बताया आपको कि कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप भी आप देना चाहो तो एक अच्छी चॉइस हो सकती है। प्लस पब्लिक उनको कैप्टन बना के ही जाएगी, तो अगर आप सेफ जाना चाह रहे हो स्मॉल लीग में तो आप इनको ही कैप्टन या वाइस कैप्टन बना दीजिएगा। यहाँ पर माइकल रिपॉन की बात करूँ तो दो मैच खेले हुए, जहाँ पर पहली मैच में सोलह रन का स्कोर किया था, साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर एक विकेट उनको मिला था। इसके बाद अट्ठाईस रन का स्कोर किया बैटिंग करते हुए और चार ओवर्स की गेंदबाजी की, जहाँ पर दो विकेट उनको मिला। यहाँ पर मैक्स चौक की बात करूँ तो वो भी बैटिंग से कोई भी परफॉर्मेंस अभी तक अच्छा नहीं दिया उन्होंने, बारह ग्यारह नौ छः ग्यारह नौ और छः, यानी कि कोई भी परफॉर्मेंस नहीं दिया अभी तक। अच्छा इवन ये ना पॉइंट जो दे रहे हैं ना, ये कैचिंग या स्टंपिंग से दे रहे हैं, तो इनको भी मैं स्मॉल लीग में तो बिल्कुल प्रीफर नहीं करूंगा। आप अगर ग्रैंड लीग में उनको लेना चाहो तो ले सकते हो अपने रिस्क पर, बाकी मैं इनको बिल्कुल प्रीफर नहीं करूंगा। यहाँ पर अंगुस मैकेंजी की बात करूँ तो उनका कोई फिक्स नहीं है कि कितनी ओवर्स करेंगे, कभी चार ओवर्स कर लेते, कभी दो ओवर्स कर लेते, कभी एक ओवर्स कर लेते। पहली मैच में चार ओवर्स पूरी की थी, जहाँ पर दो विकेट मिला था। दूसरी मैच में एक ओवर की गेंदबाजी की, जहाँ पर विकेट नहीं मिला, इसके बाद भी विकेट नहीं मिला। इसके बाद चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी की, जहाँ पर दो विकेट मिले। इसके बाद पिछली तीनों ही मैच से उनको विकेट नहीं मिला। लेकिन आप देख सकते हो कि जब भी वो ओवर्स पूरी करवाएंगे तब आपको एक दो विकेट लेते हुए नजर आएंगे। तो ये कुछ खास है कि अपनी टीम की कंडीशन पर रखते हैं कि वो कभी ओवर्स पूरी करवाएंगे या कभी ओवर्स कम करवाएंगे। तो ये कुछ कंडीशन है कि अगर वो पूरी ओवर्स करवाते हैं तो आपको एक दो विकेट लेते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर जैकब डफी डफी की बात करूँ तो आपको हर एक मैच में ओवर्स पूरी करवाते हुए नजर आएंगे। पहले मैच में सोलह रन किए थे बैटिंग करते हुए, साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर एक, एक विकेट मिला था। दूसरी मैच की बात करूँ तो चार रन की बैटिंग करते हुए, साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर एक एक विकेट मिला। इसके बाद पिछली दोनों ही मैच से विकेट नहीं मिला। इसके बाद चार ओवर की गेंदबाजी की एक विकेट मिला, बैटिंग करते हुए चार रन की। इसके बाद पिछली तीन मैचों की बात करूँ तो पिछली तीनों ही मैचों में उनको विकेट नहीं मिला हुआ है। माइकल रे की बात करूँ तो उनको कल पहली बार मौका मिलेगा, जहाँ पर ओवरऑल मैचेस की बात करूँ तो बीस मैच खेले हुए हैं, जहाँ पर इक्कीस विकेट लिए हुए हैं। तो कल अगर टीम उनको मौका देती है तो आपको ओवर्स करवाते हुए नजर आएंगे, प्लस आपको एक दो विकेट लेते हुए भी नजर आ सकते हैं। यहाँ पर जैक गिब्सन एक मैच खेले हुए, जहाँ पर तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर एक विकेट मिला था और बैटिंग करवाने का भी मौका मिला था, लेकिन परफॉर्मेंस उतना कुछ नहीं रहा था। डेल फिलिप्स भी कल पहली बार खेलेंगे, जिन्होंने ओवरऑल बारह मैच में एक सौ बारह रन किया हुआ है। तो ये अगर खेलेंगे तो आपको टॉप ऑर्डर में नजर आ सकते हैं, इवन खेलेंगे तो ओपनिंग भी करवा सकते हैं या फिर आपको तीसरे चौथे नंबर पर भी बैटिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। यहाँ पर बात करूँ डेथ ओवर की तो ए मैकेंजी और जैकब डफी, ये दोनों आपको डेथ ओवर डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर मैथ्यू बेकॉन की बात करूँ तो वो कल की मैच नहीं खेलेंगे, प्लस यहाँ से जे जे टासमन जॉन्स वो भी कल की मैच नहीं खेलेंगे। और यहाँ पर बेकहाम व्हीलर ग्रीनर, इनको एक मैच खेलने का मौका मिला था, लेकिन कल की मैच में वो नहीं खेलेंगे। यहाँ पर इन दोनों के बीच में जब पहली मैच हुई थी, जब ओटागो वोल्ट्स ने बैट पहले बैटिंग करवाई थी करवाई थी, जहाँ पर एक सौ उनतीस रन किए थे, नौ विकेट गए थे उनके, जहाँ पर निक केली ने अट्ठावन रन का स्कोर किया था और अनारू किचन ने सोलह रन का स्कोर किया था और लॉकी फर्ग्यूसन ने चार विकेट लिए थे। तो ये चार विकेट उन्होंने इसी टी, इसी टीम के सामने लिए, तो ये आपको नोटिस करके चलना है। यहाँ पर बेन लिस्टर ने भी चार चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर दो विकेट उन्होंने निकाले थे। यहाँ पर बात करूँ ए ए टीम ए ए की तो उन्होंने वो मैच आठ विकेट से जीत लिया था, जहाँ पर वॉकर ने वर्कर ने तिरपन रन किए थे फिफ्टी थ्री रन किए थे और चैपमन में फिफ्टी फाइव रन भी किए थे। विकेट्स भी लिए थे दोनों बॉलर्स, लेकिन दोनों ही बॉलर्स आज के मैच नहीं खेल रहे, इसके लिए मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया हुआ है। तो चलिए अभी ड्रीम इलेवन की टीम पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से लेके जाने वाले और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैंने ग्लेन फिलिप को लिया है। एक्चुअली नाम इनका विकेट कीपिंग सेक्शन में है, लेकिन वो विकेट कीपिंग नहीं करवाएंगे, आपको फील्डिंग करते हुए नजर आएंगे। ये प्लस आपको ओवर्स भी करवा सकते हो और कल की मैच में वो ओपनिंग भी करवाएंगे। बाकी एक ऑप्शन आपके लिए बी वन और मैक्स टू है, दोनों ही नीचे बैटिंग करवाते हैं, इसके लिए उनको लेने का कोई कारण यहाँ पर बनता नहीं है। बाकी आप ग्रैंड लीग में उनको मौका देना चाहो तो दे सकते हो। यहाँ से बैटिंग सेक्शन की बात करो तो रुथरफोर्ड को मैं, मैं लेके जाऊँगा। एम चैपमैन कल के मैच आपको खेलते हुए नजर आएंगे तो उनको ले जा, लेके जाएंगे। यहाँ पर निक केली को लेके जाएंगे और यहाँ से जी वर्कर को हम लेके जाएंगे। यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की बात करो तो एम रिपोन कल की मैच खेलेंगे तो उनको लेके जाएंगे यहाँ से अनारू किचन और आर टेट ब्रेक को मैंने यहाँ पर लिया हो। आप अगर उनको लेना ना चाहे तो यहाँ से बॉलिंग सेक्शन में एक ज़्यादा बॉलर्स यहाँ पर जैकब डफी को आप ले सकते हो, ये भी एक अच्छी चॉइस हो सकती है। या फिर जैकब डफी से ज़्यादा मैं यहाँ पर एक अशोक, ये अशोक को पिक करना ज़्यादा अच्छा, अच्छा लग, ज़्यादा अच्छा रहेगा अपना हमारे लिए। तो यहाँ से कुछ देख सकते हो कि कैप्टनशिप दी हुई है मैंने यहाँ पर रुदरफोर्ड को और वाइस कैप्टनशिप दी हुई है मैंने यहाँ से चैपमैन को। आप क्या कर सकते हो ना, अगर सेफ चाहना चाहे तो मैंने पहले आपको बताया कि अनारो किचन को आप कैप्टनशिप दे सकते हो। वाइस कैप्टनशिप के लिए एक बेस्ट चॉइस जॉर्ज फिलिप है। अब जॉर्ज फिलिप को आप कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप दे सकते हो, इवन सेफ भी रहेगा और अच्छा भी रहेगा और परफॉर्मेंस करता हुआ भी आपको नजर आएगा, तो ये एक अच्छी पिक हो सकती है। बाकी एक जी वर्कर, ज़्यादातर पब्लिक उनको कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप दे के नहीं आएगी, लेकिन अभी बंदा फॉर्म में पिछले दो मैच से अच्छा परफॉर्मेंस करता आ रहा है, तो आप अगर कल की मैच में उनको परफॉर्मेंस का कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप देना चाहो तो दे सकते हो। लेकिन मेरी टीम कुछ इस तरह से रहने वाली है। लेकिन यार याद रहे, ये मेरी फाइनल टीम नहीं है, ये मेरी डेमो टीम है और इसमें फाइनल लाइनअप के बाद आपको काफ़ी सारे चेंजेस होते हुए दिखेंगे। तो फाइनल लाइनअप के बाद फाइनल टीम के लिए सिंपली आपको telegram channel ज्वाइन कर लेना है और telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच किया हुआ है, प्लस आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दे दूंगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो सीधे जाए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आप सर्च करिए at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, तो आपको सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है। तो यार, यहाँ पर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दे और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि यार आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।